Hello student, welcome back. Student, आज जो हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के चैप्टर नंबर एट के बारे में पढ़ेंगे। और स्टूडेंट चैप्टर नंबर एट में हमने बहुत सारे ऐसे टॉपिक हैं जो उसको कवर कर लिए हैं। तो स्टूडेंट आज का जो हमारा टॉपिक है difference between active and passive immunity के बारे में। तो स्टूडेंट ये तीन मार्क्स में आपके लिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक्टिव और पैसिव immunity के बारे में आप अंतर बताइए। तो स्टूडेंट इसके पहले आपको जो सारे वीडियो आपको प्रोवाइड किए गए हैं, जो सारे नोट्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं, उसको आप लिखते रहिए और तैयार करते रहिए। अगर उसमें आपको कोई डाउट हो, कमेंट हो तो आप पूछ सकते हैं। तो स्टूडेंट बिना टाइम वेस्ट के चलिए आज चलते हैं आज के लेक्चर पे। तो स्टूडेंट आज का जो टॉपिक है वो difference between <clears throat> difference between active and passive immunity. तो स्टूडेंट आपको एक्टिव और पैसिव तो मतलब पता है, लेकिन यहाँ पर आप पढ़ेंगे सक्रिय प्रतिरक्षा और निष्क्रिय प्रतिरक्षा, इस तरीके से इसमें अंतर पूछा जाता है। तो स्टूडेंट हमने immunity के बारे में पढ़ा है, immunity क्या होती है इसको बारे में आपको बता दिया गया है। तो स्टूडेंट अगर सबसे पहले हम बात करें एक्टिव immunity क्या होती है, एक्टिव immunity, एक्टिव immunity क्या होती है। एक्टिव immunity और पैसिव immunity डिस्कवर्ड बाय एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने जो कि अट्ठारह सौ नब्बे में एमिल, और इसमें इनके साथ एमिल बॉन के साथ एक टर्म जुड़ा था बेहरिंग, ठीक है। तो अट्ठारह सौ नब्बे में एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था एमिल बॉन बेहरिंग ने इसकी जो है डिस्कवरी की थी। इन्होंने एक्टिव और पैसिव immunity के बारे में बताया था। तो स्टूडेंट एक्टिव immunity क्या होती है, जैसे कि हमारे शरीर में कोई पैथोजन्स बाहर से एंट्री ले रहा है, कोई पैथोजन्स बाहर से हमारे शरीर में आया और जैसे ही हमारे बॉडी में वो पैथोजन्स, वो इनसे माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म हमारे बॉडी में एंट्री लिया, तो उसके अगेन, उसके अगेन कहने का मतलब जैसे ही हमारी बॉडी में एंट्री पैथोजन्स लेता है उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी में immunity, जो भी हमारे अंदर प्रतिरोधक क्षमता है वो बनना स्टार्ट हो जाती है। कहने का मतलब एंटीबॉडीज़ बनना स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। जैसे सपोज that अगर हम देखें तो इसमें फॉर एग्जांपल हम कॉमन कोल्ड एग्जांपल ले सकते हैं। जैसे कि अगर किसी भी बंदे को अगर कॉमन कोल्ड हुआ है, जुकाम हुआ है, तो उसके अंदर से जो भी माइक्रोस्कोपिक पैथोजन्स बाहर निकले और उसके बाहर आसपास रहने वाले जो भी अलग से जो अदर ऑर्गेनिज्म है उनके बॉडी में वो एंट्री ले लिया, सपोज that वो चला गया, तो अब वो जैसे कि कॉमन कोल्ड उनको हो गया है, तो जो दुख, जो आपका दुख, कहने का मतलब जो जुकाम है, वो दो से तीन दिन में हो सकता है ठीक हो जाए, लेकिन अगर हम कोई उसका ट्रीटमेंट नहीं करते हैं, कोई उसका ट्रीटमेंट नहीं करते, कोई उसका इलाज नहीं कर सकते, तो हो सकता है वो लंबे समय तक जाए। तो इसीलिए ये जो एक्टिव immunity होती है लॉन्ग लास्टिंग होती है। कहने का मतलब लॉन्ग लास्टिंग, बहुत लंबे समय तक जा सकती है अगर उसका हम ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हैं। तो स्टूडेंट हमने देखा एक्टिव immunity क्या होती है, जब हमारे शरीर में बाहर से कोई रोगाणु एंट्री लेता है, प्रवेश करता है, तो उसके अगेंस्ट क्या होती है, हमारे शरीर में एंटीबॉडीज बनना स्टार्ट हो जाती हैं। जैसे सपोज that हमने बताया कि कॉमन कोल्ड जो है अगर किसी के कॉन्टेक्ट में आने से हमारी बॉडी में वो एंट्री ले लिया है, तो अगर वो दो तीन दिन में जुकाम ठीक होना था तो हो सकता है लंबे समय तक जा सके अगर उसका हम कोई ट्रीटमेंट ना करें। तो इसीलिए कहा जाता है कि जो लॉन्ग लास्टिंग होती है एक्टिव immunity, इसी कारण से ये बहुत लंबे समय तक चलती हैं। इसमें फॉर एग्जांपल कॉमन कोल्ड ले सकते हैं। और इसको बताने वाले साइंटिस्ट कौन है, अठारह सौ नंबर में एमिल बॉन बेहरिंग। क्या नाम है, एमिल बॉन बेहरिंग ने इन्होंने इसका टर्म दिया था। अब स्टूडेंट क्या होता है कि अगर हम दूसरी बात देखें, पैसिव immunity क्या होती है। पैसिव immunity निष्क्रिय प्रतिरक्षा। अब देखिए ये जो पैसिव immunity होती है ये मदर के शरीर में बनती है। क्या होती है, मदर के शरीर में। कहने का मतलब ये वहाँ से रिलेटिव होती है, ठीक है, मदर के बॉडी में ये होती है। तो इसमें क्या होता है कि इसमें बाहर से जब कोई पैथोजेंस हमारे मदर्स के अंदर या किसी ह्यूमंस के अंदर वो प्रवेश किया है कोई रोगाणु, तो उसके अंदर में जैसे सपोज उसके अंदर मदर के अंदर जो बेबी है, जो चाइल्डहुड है, ठीक है, या जो बच्चा है उनके अंदर जो चाइल्ड है, बेबी है, अब उसको जो मिल्क है, जो मिल्क सिक्रेशन है, जो मिल्क सिक्रेशन, जो मिल्क प्रोवाइड कर रही है अपने बच्चे को मदर, वो कौन कर रहा है, मदर कर रही है। किसको, अपने बच्चे को। तो कहने का मतलब जब कोई भी immunity, जो भी प्रतिरोधक क्षमता उसके अंदर बन रही है मदर के अंदर, तो उसके शरीर में जो भी आ, कहने का मतलब सपोज that हमने यहाँ एग्जांपल लिया है बच्चे का, तो उसके अंदर वो जाएगा, तो कह सकते हैं कि ये जो पैसिव immunity होती है लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती है। अब इसमें हम कह सकते हैं कि उस बच्चे को आर्टिफिशियल कहने का मतलब immunity मिल रही है, एंटीबॉडीज मिल रही है। तो यहाँ पर जो एग्जाम्पल होता है पैसिव immunity में वो कोलेस्ट्रम होता है। क्या होता है, जो कोलेस्ट्रम होता है, ये कोलेस्ट्रम क्या होता है, मदर की बॉडी में एक एंटीबॉडीज बनती है जिसका नाम है एंटीबॉडीज ए। क्या नाम है, एंटीबॉडीज ए। इसको हम आईजी से ये डोनेट करते हैं। यहाँ पर आई से क्या होता है, इम्यूनो इम्यूनोग्लोबुलिन, इम्यूनोग्लोबुलिन, आई से इम्यूनोग्लोबुलिन जी से, ठीक है। तो इसके अंदर बन रही है, ये मदर के अंदर जो एंटीबॉडीज बन रही है। अब ये जो होती है immunity, ये मदर के थ्रू उसके बच्चे के शरीर में गई तो हम कह सकते हैं आर्टिफिशियल उनको, अ, कहने का मतलब एंटीबॉडीज मिल रही है, ठीक है। तो इस तरीके से दूसरा टर्म यहाँ पर हमने बताया कि जो पैसिव immunity होती है ये लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती है, no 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 are long lasting in the immunity, passive immunity. तो इस तरीके से स्टूडेंट आपको इसको अच्छे से पढ़ना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये तीन नंबर में आपसे जो है पूछा जा सकता है, तो इसलिए आपको अंतर भी आना चाहिए। प्रतिरोधक क्षमता क्या होती है इसके पहले वाले वीडियो में आपको बताया गया, अगर आप उस वीडियो को नहीं देखें तो आप उसको अच्छे से पढ़िए। तो स्टूडेंट फिर मिलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक में, जिसको हम बोलते हैं वैक्सीनेशन, टीकाकरण के बारे में, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पहले अच्छे से वॉच कर लीजिए <clears throat> ताकि आपको बात अच्छे से समझ में आए। तो आफ्टर दैट क्या करिए, आप नोटबुक में लिखिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू क्लास।